आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
A and B, A and B can complete a task in seven, complete a task in 52.5 days, while C and A, C and A do the same task together in 42 days. How many days will each A, B and C take to complete the task individually? Question में हमें क्या बोला है? क्वेश्चन में बोला है, क्वेश्चन में बोला है ए और बी जब मिलके काम करते हैं तो उस काम को कर देते हैं 70 दिन में, और बी सी जब मिलके करते हैं उस काम को कर देते हैं 52.5 दिन में, और जब सी और ए मिलके करते हैं तो उस काम को कर देते हैं 42 डेज में। ठीक है, तो उसमें पूछा है ए कितने दिन में कर देगा, बी कितने दिन में कर देगा, सी कितने दिन में कर देगा, ये हमें बताना है। ठीक है, लेट सपोज टोटल वर्क हम मान लेते हैं, टोटल वर्क, टोटल वर्क हम मान लेते हैं इन तीनों का प्रोडक्ट। ये क्या आ जाएगा हमारे पास 70 मल्टीप्लाई 42 मल्टीप्लाई 50.2, ये हमारा टोटल वर्क आ गया। ये आ जाएगा हमारा 154350, ये हमारा टोटल वर्क आ गया। तो ए बी का वन डे वर्क कितना आ जाएगा, one day work, one day work A B का क्या आ जाएगा, total work divided by number of days. तो 154350 को जब 70 से हम डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा 2205। ठीक है, ये आ गया हमारा वन डे वर्क। बीसी का वन डे वर्क कितना आ जाएगा, इस टोटल वर्क को जब हम 52.5 से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा 2940। और इसी तरह सी ए का वन डे वर्क कितना आ जाएगा, 3675। ये हमारे आगे इन तीनों के वन डे वर्क। जब अगर हम इसको, इसको और इसको ऐड कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, two A plus B plus C. और जब यहाँ पे वर्क ऐड हो जाएगा तो टोटल वर्क क्या आ जाएगा हमारे पास, हमारे पास टोटल वर्क आ जाएगा तीनों को ऐड करके, इन तीनों को ऐड करके वो आ जाएगा हमारे पास 8820। तो A plus B plus C का वन डे वर्क कितना आ जाएगा, A plus B plus C का one day work 8820 divided by 2, that will be 4410। इन तीनों का वन डे वर्क कितना आ गया। और हमें यहां से B प्लस सी का वन डे वर्क पता है, B प्लस सी का वन डे वर्क कितना है 2940। इस इक्वेशन में जब हम B प्लस सी का वन डे वर्क रखेंगे तो हमारे पास A का वन डे वर्क आ जाएगा। A का वन डे वर्क क्या हो जाएगा, 4410 माइनस 2940। हमारे पास A का वन डे वर्क कितना आ गया, A का वन डे वर्क आ गया हमारे पास 1470। अगर A एक दिन में इतना काम कर रहा है तो टोटल ये वाला टोटल वर्क कितने दिन में कर देगा, इस टोटल वर्क को डिवाइड कर देंगे हम 154350 divided by one day work 1470। इसको सोल्व करके हमारे पास डेज कितने आ जाएंगे ए के, इसको सोल्व करके हमारे पास डेज आ जाएंगे 150।
तो ए इस टोटल वर्क को कितने दिन में कर देगा? 150। अब बाकी B plus C, B and C की हमें निकालने की जरूरत नहीं है। ऑप्शन अगर हम चेक करें, ऑप्शन 1 इज 105 ए के लिए, ऑप्शन 2 इज ए के लिए 56, ऑप्शन 3 इज ए के लिए 70, ऑप्शन 4 इज ए के लिए 84। तो सिर्फ एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसमें ए की वैल्यू 105 आ रही है टाइम की, तो option A is correct answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।